कि हलो दोस्तों आपका मेरे यूट्यूब चैनल इसके गाड़ी में सभी का स्वागत है आज मैं आप एक चोटी सी अपडेट देना चाहता था अपने सामा तुलसी के बारे में जो कि मैंने घर पे ही लगा रखा है मेरे पास तुलसी का प्लांट काफी पुराना है जिसमें आ बाकियों के प्लांट में बना है हर साल वीजब बीच होता है तो मैं एक नहीं किसमें प्लांट छोट देता हूं जिसमें की दो प्लांट में आपको दिखा है यह पी मेरे बहुत पिछले एक साल की है अब इसका साइज भी घंबले का देखिएगा यहने बढ़ा रखा है 26 इंच का देखिए और इसकी हाइट भी बहुत अच्छी है अब यके नहीं मानेंगे मेरे इस तुल्सी की हाइट मेरे से भी जादा है मेरे हैड लगवा 5 5 है और इसकी हाइट की मेरे से भी जादा निकल रही तो मैं सोचा कि आप लोगों के साहा थोड़ा सेर किया जाए इस राउंड से सेप में जिसके त्रंडे पढ़ने को यह से का रहा है जिसके वेसे सूख जाते हैं अभी भी आज चन्वरी का मंत महीना चल रहा है फिर भी मेरी तुलसी के जो ग्रोथ और इतनी हालात खराब नहीं है जितना की अधर तुलसी लोगों के और भी हो गया है यह मैं इसे देखे इसक्ति पंचिंग में इसलिए कहता हूं कया ही फैदे हैं इसके, एक तो जब बीज सूख जाते हैं जो मेरे काम आते हैं और यह देखिए यहां से इस तरीके से तोड़के और इससे क्या होता है कि तुलसी जो मेरा पलांट है इसके नई ब्रांचे निकलती है और तुलसी पलांट और घंदा हो जाता है तो मैं इसलिए अब मेरा 68 अर्ट पुराना ये प्लांट है तो कोई इसमें ऐसा कुछ नहीं ज्यादा मेरे को अपना जूबी में केर करता हूं उसको ज्यादा में कुछ इससरे ज्यादा फोकस नहीं करना पड़ता क्योंकि यह बिक साइज की हो चुकी है और दूसरा के आइसमें वोट का साइज मैंने बहुत अच्छा दे रखा इसमें इससे कि मुझे रीपोटिंग का कोई डर नहीं है कि इसका एक दो साल बाद ऐसा कुछ करना है तो अब देखिएगा आप इसका इसका हमें अभी कोबिट नाइटी के जब कोरोना वाइरस मार्चमिल आया था इंडिया में तब हमें इसको बहुत बेनीफिट मिले तुलसी के इसका काड़ा पीने के लिए लो प्लांट जैसे की बना सकें पर मेरे पास जो इसका आप देखिएगा कितनी घनी तुलसी है कितनी बड़ी है तो इसको हम लोगों ने सभी फैमिली मेंबर इसका काड़ा बना के इसके पत्तियों का पीते थे तो उस समय भी हमारे बहुत काम आए पर मेरी वीडियो पसंद आ